Hello students, welcome to Shiksha Yantra. आप सभी का शिक्षा यंत्र में स्वागत है। हमने लास्ट वीडियो में टेंस शुरू किया था और टेंस को हमने बहुत ही छोटे तरीके से बहुत ही कम समय में करने की कोशिश की थी। उसके बावजूद भी अगर किसी का कोई डाउट रह गया है या कुछ रहता है कि कुछ मिस हुआ है तो उसके लिए अब हमने शुरू किया है एक डिटेल्ड वीडियो करना। तो बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। शुरुआत करते हैं टेंस, और टेंस में जैसे लास्ट वीडियो में बताया था तो present indefinite tense जिसकी जो पहचान होती है वो होती है ता है ती है ते है। क्या होती है? ता है ती है ते है। जैसे वह खाना खाता है, वह स्कूल जाता है, वह वह कपड़े धोता है, इस तरीके से जो हम सेंटेंसेस ता है ती है ते है लगाते हैं सेंटेंसेस के अंदर, उसके साथ साथ ये एक तरीके से शो करता है रोजमर्रा की जिंदगी को, जो हम रेगुलरली वर्ड्स को यूज करते हैं उनके लिए जो है present indefinite tense ज्यादा इस्तेमाल होता है। देखते हैं पहले सिंपल सेंटेंस में आप देखेंगे सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, एस और ऑब्जेक्ट। क्या लगेगा सिंपल सेंटेंस में? सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, एस और ऑब्जेक्ट। साथ ही साथ एस लगेगा कहां? एस आपको दिखेगा कि ये लगेगा जो है ही she it name, यानी कि थर्ड पर्सन के साथ आपको ये देखने को मिलेगा। सेंटेंस की तरफ चलते हैं। वह रोज क्रिकेट खेलता है, वह रोज क्रिकेट खेलता है, ही प्लेज क्रिकेट। अब क्योंकि हमने क्या लगाया यहां पर, हमने लगाया यहां पर रोज, क्या लगाया है? रोज क्रिकेट खेलता है, ता है, क्या लगाया है हमने? ता है। तो ता है लगाया है, उसकी वजह से क्या आएगा? और लग कौन सा रहा है? थर्ड पर्सन। कौन सा पर्सन? थर्ड पर्सन लग रहा है। तो वह रोज क्रिकेट खेलता है, ही प्लेज क्रिकेट डेली। अगला सेंटेंस, राधा पत्र लिखती है, तो Radha writes a letter, Radha writes a letter. Radha एक नाम है, राधा एक नाम है, इसलिए राधा राइट्स अ लेटर। उसके बाद हम चलते हैं नेगेटिव सेंटेंस पे। नेगेटिव सेंटेंस में यूज होता है do does. क्या इस्तेमाल होता है? Do does. मैं फिर बोल रहा हूं, रूल्स को करने के लिए आपको जो पिछली वीडियो में एक शॉर्ट हमने 9-10 मिनट की वीडियो बनाई थी, अगर आप उसे पढ़कर इस पे आएंगे तो थोड़ा ज्यादा आसान रहेगा आपके लिए। नेगेटिव सेंटेंस में हम देखते हैं कि सब्जेक्ट के साथ क्या लग रहा है? Do does लग रहा है। क्या लग रहा है? Do does. और <clears throat> आप देखेंगे कि डू लगेगा आई you we दे के साथ। किसके साथ लग रहा है do? I you we they के साथ। और डज लगेगा ही she it name के साथ, ही she it name के साथ। सेंटेंस की तरफ चलते हैं। हम कपड़े नहीं सिलते हैं, we do not stitch clothes, we do not stitch cloth. अब वी है, प्लूरल है, do not stitch clothes.
अजय कार नहीं चलाता है, तो Ajay does not drive car. Ajay car नहीं चलाता है, Ajay does not drive car. ठीक है, यहां तक कोई सवाल? आप और भी बना सकते हो, सीधी सी बात है। अगर आप इन रूल्स से चलने की कोशिश करोगे तो मुझे नहीं लगता कि आपके सेंटेंसेस जल्दी से गलती की तरफ जाएंगे, बिकॉज वो एक ऐसा तरीका है, जैसे हम अपना मैथ्स करते हैं या कोई भी सब्जेक्ट करते हैं जो रूल्स पे डिपेंड करते हैं, उन अगर सब्जेक्ट को देखोगे तो वहां पर भी आप देखोगे अगर आपसे कोई स्टेप या कोई रूल मिस होता है तो पूरा सेंटेंस गलत हो जाता है। एज इसी, इसी तरीके से आप देखोगे इंग्लिश के अंदर भी और स्पेशली टेंस के अंदर अगर आप रूल्स मिस करते हो तो वहां पर आपके सेंटेंस इधर उधर हो सकते हैं। आप चाहे तो चेक कर सकते हैं, subject V one S E S object, subject V one S E S object, subject do, do not, stitch first form और ऑब्जेक्ट। बहुत सिंपल, बहुत सिंपल तरीके से है। ठीक है, ये हमारे हैं। अब इसके बाद हम आगे की तरफ चलते हैं तो हम देखते हैं यहां पर नेक्स्ट इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव सेंटेंस में आप देखेंगे क्या कि हेल्पिंग वर्ब जो है, जो हेल्पिंग वर्ब है हमारी, वो सबसे पहले आ जाएगी। जो हेल्पिंग वर्ब है, आपने पीछे वाली स्लाइड में देखा था कि हेल्पिंग वर्ब बीच में थी, ऑब्वियस सी बात है। यहां पर हमारी हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले आ जाएगी, डू डज पहले लगेगा, फिर सब्जेक्ट, फिर वी वन, फिर लास्ट में ऑब्जेक्ट। और ये है पहचान, क्वेश्चन मार्क। इंटरोगेटिव का जो पहचान है वो क्या होती है, क्वेश्चन मार्क। क्या तुम पढ़ते हो, डू यू रीड बुक। अब मैंने यहां पर बुक मिस हो गया मेरे से, डू यू रीड बुक। ठीक है, क्या अजय गाना गाता है? अजय क्या है, अजय क्या है, एक नाम है। और ही शी इट नेम के साथ क्या लगाएंगे हम, ही शी इट नेम के साथ लगाएंगे हम डज। क्या लगाएंगे, डज। तो आप देखेंगे कि डज अजय सिंग सॉन्ग, क्या अजय गाना गाता है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, नेगेटिव प्लस इंटरोगेटिव, ऐसे सेंटेंस जिसमें नकारात्मक ना भी सुनने को मिले और सवाल भी दिखता हो। जैसे क्या वे रोज सुबह जल्दी नहीं उठते हैं, do they not wake up early in the morning, do they not wake up early in the morning. अब देखो क्या की जगह क्या लगाया है, डू। कुछ बच्चों को कई बार जब शुरू में जो बच्चे सीख रहे होते हैं तो उनको लगता है कि क्या मतलब व्हाट, ऐसा नहीं होता है बच्चों। जब हम बात करते हैं हेल्पिंग वर्ब्स की, और हेल्पिंग वर्ब्स जब सवाल करती है, जब उनके थ्रू सवाल होते हैं तो अक्सर हेल्पिंग वर्ब्स आगे आ जाती है। ये इज एम आर के साथ भी होगा, हैज एफ के साथ, जो आगे हम जो भी करेंगे हेल्पिंग वर्ब्स वाला सब में आपको दिखेगा। और ये याद रखने वाली चीज है कि डू डज पहले, जैसे do they not wake up early in the morning, क्या वह दुकान नहीं चलाता है, does he not run the shop, run the shop, does he not run the shop. बहुत सिंपलिस्टिक वे में कोशिश की गई है present indefinite tense आपको समझाने की।
और आप ये भी कहोगे कि डब्ल्यू एच फैमिली और वो सब उसको भी हम आगे जो है लगाएंगे, लेकिन अभी क्या है कि हम जनरली इन्हीं सेंटेंसेस को अपनी डे टू डे उसमें क्या नाम है लैंग्वेज में यूज़ करते हैं। और ऑब्वियसली बात है कि ज़्यादातर हम जो है अपनी जो आंसर में जो वीडियो बनाने का जो हमारा पर्पस होता है वो होता है कि आप राइटिंग में थोड़ा सा उसको ध्यान दें, और आंसर मेकिंग में ये ज़्यादातर हमारे पास ये चार ही सेंटेंसेस ज़्यादा इस्तेमाल हम लोग करते हैं। दैट्स वाई हमने इन चार सेंटेंसेस पर ही काम करने की कोशिश की है। ठीक है, तो यही हमारा आज का जो टॉपिक है प्रेजेंट इंडेफिनिट, इसको यही खत्म करते हैं। आगे के लिए आगे की वीडियोस में present continuous tense के बारे में बात करेंगे। Thank you.